हरे कृष्णा। आज से हम एक न्यू रीडिंग करना शुरू कर रहे हैं। pick a card. ये यहाँ पे दो कार्ड्स रखे हुए हैं। जो भी कार्ड्स कार्ड पाइल नंबर वन या टू या जो कलर्स हैं उन कलर्स के हिसाब से भी आपको जो भी कार्ड अट्रैक्टिव लगता हो, अच्छा लगता हो और आपको उसकी रीडिंग देखनी हो कि ये कार्ड्स के हिसाब से क्या रीडिंग आती है, तो प्लीज़ आप अपना एक कार्ड चूज कीजिए और उसके बाद हम उस कार्ड की रीडिंग करेंगे। तो जिन्होंने भी इस कार्ड को चूज किया है उसके लिए हम टैरो के ज़रिए जानने की कोशिश करेंगे कि क्या रीडिंग आती है, क्या कार्ड्स कहते हैं। चलिए देखते हैं कार्ड्स क्या कहते हैं, क्या आ, मतलब आपको बताते हैं आपके लिए ही। चलिए देखते हैं हम आपके लिए कल क्या नई बातें, क्या चीज़ें tarot कार्ड्स आपको बताना चाहता है, कैसा आपका आने वाला कल है, तो हम कार्ड्स के ज़रिए जानने की कोशिश करते हैं। चलिए देखते हैं कार्ड्स क्या शो करते हैं। कार्ड्स तो हमारे बहुत ही अच्छे और बहुत ही बढ़िया आए हैं। कार्ड्स में जिन्होंने भी पाइल नंबर ये ब्लू कलर की है इसको अगर चूज किया है तो उनके लिए ये रीडिंग है कि उन्होंने आ, मतलब कार्ड्स ऐसी एनर्जी शो कर रहे हैं उनके लिए कि शायद पिछले टाइम में, पिछले कुछ टाइम में उन्होंने सपने कुछ ज़्यादा ही देखे हैं और वो सपने भी ऐसे हैं कि कभी मिलते हैं कभी नहीं मिलते हैं। इस तरीके के उनके आ, मतलब या ये कह सकते हैं कि ख्याली पुलाव उन लोगों ने कुछ ज़्यादा ही बना लिए हैं और आपके ये ख्याली पुलाव आपको ऐसा कह रहे हैं कि ये चीज़ भी मेरे पास होनी चाहिए, वो भी मेरे पास होनी चाहिए। तो ये सब जो आपके पिछली जो कुछ समय है, जो आपका अभी बीता हुआ जो समय है, उसमें आपकी जो मनस्थिति थी वो ऐसी ही थी कि आप एक शेडो को भी आ, मतलब इमेजिन कर रहे हो कि ये सच है, पर वो सच नहीं है। आपने ख्याली पुलाव को ज़्यादा ही बना लिए हैं, जिनकी बदौलत आप अपने आप को एक किंग की सिचुएशन में समझ रहे हो कि मैं एक राजा हूँ या एक रानी हूँ, क्योंकि जो दिमाग में ख्याली पुलाव आपके ज़्यादा बने हैं उसके लिए आप अपने आप को किंग की तरह शो कर रहे हैं। लेकिन सोचना विचारना बहुत अच्छी बात होती है। तो कार्ड्स हमको ये बता रहे हैं कि अगर आप अपने आप को राजा की तरह मानते हो, समझते हो, तो उसके जैसा बनने की कोशिश भी कीजिए। आप बन भी सकते हैं, नियर फ्यूचर में आप बन भी सकते हैं, आप जो चाहते हैं वो आपको मिल भी सकता है, लेकिन जो थोड़ा दूर का भविष्य है उसमें फिर हो सकता है आप पे बर्डन कुछ ज्यादा आ जाए, क्योंकि जो राजगद्दी होती है, राजा की तरह बनना होता है, वहां पे बहुत सारी जिम्मेदारियों का भार भी हमें उठाना होता है। आपके विचार हमेशा ऐसे रहे होंगे कि हम राजा बने, राजा बने, तो आप राजा बन जाएंगे, लेकिन आने वाले भविष्य के लिए आप उतना जो वजन है, जो जिम्मेदारियां हैं, उसे भी उठाने के लिए आप तैयार रहिए। कार्ड्स आपके लिए अभी यही कह रहे हैं, जिन्होंने ये कार्ड्स को सेलेक्ट किया है, जो ब्लू कलर का है, इस पाइल को जिसने सेलेक्ट किया है, उनके लिए कार्ड्स ने जो बातें बताई है वो ये है कि आपने अपने पिछले जीवन में काफी ख्याली पुलाव बना लिए हैं, आपने अपने आप को एक राजा की तरह समझा है और आप प्रेजेंट में एक राजा की तरह बन भी सकते हो, हो भी सकते हो, ऐसा नहीं है कि आप नहीं हो सकते, हो सकते हो, लेकिन फिर आने वाले भविष्य के लिए जो जिम्मेदारियां हैं, जो बर्डन है, वो भी उठाने के लिए आप तैयार रहिए। जो भी आपके जो भविष्य में जो भी आपको जिम्मेदारियां मिलती हैं उसे आप लेने के लिए तैयार रहिए। अब हम आपके लिए कुछ एंजल मैसेजेस ले लेते हैं। एंजल्स, ये तो थी आपकी बात कि आप क्या कर रहे हैं। अब अब हम देखते हैं गॉड आपको क्या कहना चाहते हैं, उनकी तरफ से आपके लिए क्या मैसेजेस हैं। पहला कार्ड अपने आप ही आ गया है। चलिए, बी असर्टिव। चलिए आगे देखते हैं कि गॉड आपको क्या कहना चाहते हैं कि आपने अपने आप को जो समझा है, एंजल्स उसके लिए क्या गाइड देते हैं। No, yes, choose a new direction. Okay, angels ने भी आपके लिए यही बोला है कि देखिए पॉजिटिव होना गलत नहीं है, लेकिन ख्याली पुलाव भी मत बनाइए। ख्याली पुलाव भी आपको नहीं बनाने हैं। इतना ज़्यादा अपने आप को आ, मतलब ख्यालों में या फिर बहुत ज़्यादा इमेजिनेशन करने की ज़रूरत नहीं है। और यस, अगर आप आ, किसी चीज़ के लिए तैयार हैं, अगर बर्डन लेने के लिए तैयार हैं, तो एंजल्स भी बोल रहे हैं कि हाँ, आप जिम्मेदारियां उठाइए, लीजिए और चूज ए न्यू डायरेक्शन। आपको एक नई दिशा चुननी चाहिए कि आप ये जो ख्याल आपके पिछले कुछ समय से चल रहे हैं, उन ख्याली पुलावों से आप बाहर आइए। ये जो इमेजिनेशन आपकी इतनी लंबी चौड़ी चल रही है, उससे आप अपने आप को बाहर निकालिए और एक नई डायरेक्शन को चुनिए जहां पे सच में जिम्मेदारियां उठाने की आप में हिम्मत हो और आप उन जिम्मेदारियों को उठा सकें, तो आपको सक्सेस मिल सकती है, आप अपने काम में सफल हो सकते हैं। चलिए हम कुछ और कार्ड्स निकालते हैं मैसेजेस के।
मैसेज क्या बताते हैं आपके लिए। यहाँ हमारे पास कुछ मैसेज के कार्ड्स भी हैं जिनमें डिवाइन की तरफ से, एंजल्स की तरफ से, गॉड की तरफ से आपके लिए क्या गाइडेंस आती है देखते हैं। एंजल्स ने तो आपको यही बोला है कि आप ज़्यादा ख्यालों में मत जिए और सच्चाई में आइए, जो है उस चीज़ को पहचानने की आप कोशिश कीजिए। ओके, गॉड क्या कहना चाह रहे हैं? A bird in the hand is worth two in the bush. मतलब जो आपके पास चीजें अवेलेबल है, जो भी आपके पास है, उन चीजों को आप इस्तेमाल करना सीखिए, उन चीजों से आप कुछ नया करने का सीखिए। दूसरा कि सब पर विश्वास कर लेना और किसी पे भी विश्वास नहीं करना, ये भी आपको एक गलत डायरेक्शन में ले जाती है, आपको आ, मतलब फेलियर बनाती है। एक तो आप किस सब पे विश्वास कर लेते हो या आप किसी पे भी भरोसा नहीं करते हो, वो भी आपके फेलियर होने की वजह बन सकती है। तीसरा गॉड क्या कह रहे हैं, do not go round in circle, मतलब गलतियों को वापस रिपीट मत करो। अगर आप कोई एक बार किसी चीज की गलती करते हो तो उसे बार बार मत दोहराओ। uh, तीसरा, साइलेंट इज द बेस्ट, मतलब आप चुप रहना सीखिए। अगर हो सकता है आप ख्याली पुलाव ज़्यादा बनाते हो तो बोलते भी बहुत ज़्यादा होंगे, तो हो सकता है बोलने से कभी-कभी वाद विवाद बढ़ जाते हैं, झगड़े बढ़ जाते हैं, आपके आसपास का जो माहौल होता है वो ख़राब हो जाता है। हम बोलते बोलते बहुत सारी ऐसी बातें भी बोल जाते हैं जो शायद हमें नहीं बोलनी चाहिए, जिससे हमारे आसपास का माहौल ख़राब हो। तो वहाँ पे भी ऐसा बोला है कि अगर गलतियाँ आप कर रहे हैं तो थोड़ा सा पेशेंस रखें, शांत होने की कोशिश कीजिए। और देखिए फिर don't count your chickens before they are hatched, मतलब अंडे फूटने से पहले मुर्गियों की गिनती मत कीजिए। आपको सफलता मिली नहीं है उससे पहले ये ख्याली पुलाव में आप मत जिए। तो इस तरीके से हमने जो डिवाइन की एनर्जी है, गॉड के जो मैसेजेस हैं और tarot card के जो आपके लिए मैसेजेस आए हैं इस कार्ड के लिए, वही हमने आपसे शेयर करे हैं। थैंक यू. अब हम मिलते हैं पाइल नंबर टू पे। जिन्होंने भी पाइल नंबर टू ये वाली पाइल चूज की है उनके लिए हम टैरो कार्ड से रीडिंग निकालेंगे। कार्ड्स इन पाइल वालों के लिए क्या कहते हैं, क्या आपने सोचा, क्या आपने जाना और क्या आपने पाया। तो कार्ड्स क्या कहते हैं और बाकी बाद में एंजल्स भी आपको क्या गाइड करते हैं, क्या मैसेज देते हैं, ये हम कार्ड्स से जानते हैं। कार्ड्स क्या कहते हैं इस पाइल के लिए।
चलिए देखते हैं कि क्या आपने सोच रखा था, क्या आपको मिलने वाला था, क्या मिलने वाला है, क्या मिलेगा आपको भविष्य में। कार्ड्स आपकी एनर्जी कैसी बता रहे हैं। ओके, कार्ड्स ने जो शो किया है वो ये है कि आप अभी तक किसी निराशा में थे, आ, किसी तरीके की उदासी में हैं। मतलब जो आपका अभी थोड़ा समय पहले की बात कर रही हूँ, आप किसी निराशा में हैं, आप किसी उदासी में हैं, सैड हैं, दुखी हैं किसी न किसी चीज को लेके, और चाहते हैं कि मैं एक नई यात्रा पे जाऊं, मैं एक नई शुरुआत करूं, नई नई राह पे निकल लूं। आपका ऐसा मन है कि अब तक की जो मेरी निराशा थी, मेरा मतलब बोलते हैं ना कि मैं बहुत दुखी हो गया हूँ, मैं बहुत ही परेशान हो गया हूँ, अब तो मुझे एक नई राह पे चल लेना चाहिए। बहुत सारी चीजें मेरे साथ ऐसे हो रही है कि जो मुझे नहीं पसंद आ रही है, मैं नहीं झेल सकता उनको, तो मैं एक नई राह पे निकल लेता हूँ, मैं अपना अपना सामान, अपनी चीजें उठाता हूँ और चलो मैं एक नए रास्ते पे चल लेता हूँ। और वहां पे भी आपका ऐसा आ, मानना है कि हो सकता है मुझे जो कामयाबी है, जो सफलता है, वो मुझे मिले। तो कार्ड्स ने जो शो किया है कि प्रेजेंट में आज आपके पास सफलता है। अगर आप एक नई राह चुनते हैं, नई राह पे निकल जाते हैं, अपने मकसद की तरफ बढ़ते हैं, तो आपके पास सफलता है। लेकिन इस सफलता को पहचानने की कोशिश करिए, उसे छोड़ के मत जाइए। नियर भविष्य में आप ऐसा ना हो कि आप उन सब चीजों को छोड़ के चले जाओ और फिर किसी द्वंद्व में फंस जाओ, फिर किसी दोराहे पे जाके खड़े हो जाओ कि अब मैं क्या करूं, अब मैं क्या करूं। तो जहां आपके जब आप ये सब चीजें छोड़ के जा रहे हो तो फिर आपकी यही कंडीशन आने वाली है कि अब मैं क्या करूं, मेरे पास तो कोई सॉल्यूशन ही नहीं है, मैं एक ऐसी जगह फंसा हुआ हूं जहां मुझे ना कुछ दिखाई दे रहा है ना समझ आ रहा है। तो गॉड की तरफ से, एंजल्स की तरफ से आपके लिए क्या मैसेज है हम देखते हैं। आपने आप काफी निराशा में रहे हो और एक नई शुरुआत करने की आपने सोचा भी है कि मैं एक नई शुरुआत करता हूं, मैं एक नई राह पे चलता हूं और सफलता मुझे मिले। आज अगर आपने निराशा के बाद में एक नया काम करना सोचा और आज आपके पास सफलता है तो उस सफलता को पहचानो और अपने पास संभाल के रखो। ऐसा नहीं है कि आप उसको छोड़ के चल दो। अगर आप उसे छोड़ के चले जाएंगे तो फिर आप एक नए द्वंद्व में फंस जाओगे, फिर आप एक नई ऐसी कंडीशन में फंस जाओगे जहां आपको ऐसा लगेगा कि अब मैं क्या करूं, और अब मैं क्या करूं का जवाब एंजल्स हमें देंगे कि आपको क्या करना चाहिए, आपके लिए क्या सही है।
एंजल कार्ड से हम आपके लिए मैसेज देखते हैं कि आपको क्या करना चाहिए। डोंट स्टॉप, एंजल्स ने पहला आंसर आपके लिए यही दिया है, डोंट स्टॉप, मतलब रुकना नहीं है। ये जो यात्रा आपने शुरू की है, जो अपना एक नया काम शुरू किया है, जो एक नई चीज शुरुआत की है, उसे आपको रोकना नहीं है। रुकिए नहीं, अबंडेंस आपके लिए ही है, खुशियां आपके लिए ही है। आप निराशा में थे, नई चीज शुरुआत करी, प्रेजेंट में आपके पास में बहुत अच्छा भी है, आपके पास सफलता है। अगर आप उसे छोड़ के चले जाते हैं तो एक द्वंद्व में फंस जाओगे, आप एक ऐसी सिचुएशन में फंस जाओगे जहां आपके पास आंसर नहीं होगा। तो एंजल्स ने आपके लिए आंसर दिया है कि अपना जो आपने नया काम शुरू किया उसके लिए रुकिए नहीं, और अबंडेंस आपके लिए ही है, खुशियां आपके लिए ही हैं, आपको जरूर खुशियां मिलेगी। यस, तीसरा कार्ड भी एंजल्स ने यही बता दिया है, यस। और यहाँ लास्ट में बॉटम में भी लुक फॉर ए साइन। आप अपने आसपास की चीजों को देखिए, समझिए, जानने की कोशिश कीजिए। एंजल्स की तरफ से आपके लिए यही गाइडेंस है कि रुकना नहीं है, अबेंडेंस आपके लिए ही है और यस, पॉजिटिव कार्ड्स ही हैं। अब चलिए देखते हैं कुछ मैसेज आपके लिए कि क्या मैसेज आते हैं, आपको क्या करना चाहिए। सलाह है ये आपके लिए, एक सलाह है कि क्या बता रहे हैं। या हम कुछ कार्ड्स आपके लिए निकालते हैं कि क्या सलाह देना चाह रहे हैं आपको। गॉड की तरफ से क्या सलाह आपको मिल रही है। ओके, यहाँ भी देखिए, बेटर लेट देन नेवर, मतलब देर आए दुरुस्त आए। आपने जो चीज शुरुआत की है, जो कुछ नया शुरू किया है वो अच्छा है। भगवान भी यही सलाह दे रहे हैं कि देर आए दुरुस्त आए, पर आप आए तो सही। और जो आप फेलियर हो, जो निराशा में हो, वो भी इसीलिए कि या तो आप सभी का विश्वास कर लेते हो या आप किसी पे भी विश्वास नहीं करते हो, इसीलिए आप दुखी रहते हो। और जो यहाँ पे जो जाना द्वंद्व की जो स्थिति है, वहां डूबते को तिनके का सहारा काफी होता है। आप किसी पे विश्वास करिए और अपने उस पूरे विश्वास के साथ आगे बढ़िए तो शायद आपको सफलता मिलेगी। Time is a great healer, वक्त हर जख्म को भर देता है। गॉड आपको यही कह रहे हैं, आप यहाँ निराशा में थे तो आपको थोड़ा सा वक्त लगेगा, लेकिन time is a great healer, वो आपके हर जख्म को भर देगा। वक्त दीजिए थोड़ा सा और देखिए, वक्त पर किया गया काम आपको आगे आने वाली हर मुसीबत से बचाएगा। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको ये रीडिंग अच्छी लगी। अच्छी लगी तो प्लीज़ आप कमेंट में बताइएगा, और अगर आपसे मैच करती है तो भी मुझे बताइएगा। Thank you.